Hello दोस्तों, नमस्कार। आज हम डिस्कस करेंगे itihas ke srot के बारे में। वो कौन कौन सी चीज़ें थी जिससे हम इतिहास के बारे में जान सके हैं। तो आइए इसके बारे में आज डिटेल से चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम इतिहास को जान लेते हैं कि इतिहास होता क्या है। तो इसका एक परिभाषा बनता है कि मानव के इस धरती पर उसके अवतरण से लेकर अब तक के किए गए कार्यकलापों को एक निश्चित क्रमानुसार लिपिबद्ध करना ही क्या कहलाता है, इतिहास कहलाता है। यानी कि जब मानव का अवतार हुआ था तब से लेकर अब तक जितने भी उसका कार्यकलाप था उसको एक निश्चित क्रम में लिपिबद्ध किए हैं, उसी को क्या कहते हैं, इतिहास कहते हैं। ये तो रही इतिहास की परिभाषा। वो आप पूछेंगे सर कुछ डिटेल से बताइए, तो चलिए बताते हैं। यदि हम आपसे पूछें कि आपके पूर्वजों का क्या नाम था, वे क्या करते थे, वे क्या खाते थे, उनका रहन सहन, काम धंधा, वेशभूषा इत्यादि के बारे में आप क्या जानते हैं, तो आप क्या करेंगे? आप दो ऑप्शन होता है, आप अपने बड़ों के पास जाएंगे और उनसे अपने दादा परदादा जितने पूर्वज हैं उनके विषय में जानने की कोशिश करेंगे। यदि वो जानते हैं तब तो आपको बताएंगे, नहीं तो आप क्या करेंगे, आप दूसरी ऑप्शन बचता है कि आप उस घटना स्थल पर जाएंगे और वहाँ पर जो चीज़ें आपको मिलेंगी, जैसे मान लीजिए इमारत मिली तो उसका विश्लेषण करेंगे, या फिर कोई वस्तुएं मिले, जैसे मान लीजिए मोहर मिले, उनके बर्तन मिले, उनके सिक्के मिले, उनके कुछ खाने पीने की चीज़ें मिली, तो उसके आधार पर आप कुछ तथ्य लगाकर आप उनके इतिहास के विषय में जानने की कोशिश करेंगे। तो आप पूछेंगे सर तो बहुत कठिनाई होती होगी इस सब के विषय में जानना। जी हाँ, कठिनाई तो होती है, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है कि कुछ लिखित साक्ष्य मिल जाते हैं जिससे हमें उसके इतिहास के विषय में जानने में आसानी हो जाती है। तो इसी आधार पर, जानने के स्रोत के आधार पर इतिहास के स्वरूप को तीन भागों में, मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला है pragaitihasik kal या पूर्व itihasik kal या pragaitihasik kal, और दूसरा है aadyaitihasik kal, तीसरा है ऐतिहासिक काल। जो हमारा pragaitihasik kal या पूर्व itihasik kal या pragaitihasik kal होता है, इसमें क्या होता है कि पुरातात्विक साक्ष्य क्या होता है, मिलते हैं और लिखित साक्ष्य कोई नहीं मिलता है। अब आप कहेंगे कि सर ये पुरातात्विक साक्ष्य कहाँ से आ गया? पुरातात्विक का अर्थ होता है पुरातत्व। पुरातत्व का अर्थ होता है जो हमारे अतीत के अवशेष हैं, जो उनके इमारत हैं, जो उनके बर्तने हैं, जो उनके खाने पीने की चीज़ें मिली इत्यादि, इन सब क्या कहलाते हैं? पुरातत्व कहलाते हैं। तो ये रही पुरातत्व, यानी कि पुरातात्विक साक्ष्य मिले, वहाँ पर कुछ चीज़ें मिली और कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिले, यानी कि साहित्यिक ग्रंथ कोई कुछ नहीं मिले, मतलब लिखित साक्ष्य नहीं मिले, उसे किस में बांटा गया है? pragaitihasik kal में। उदाहरण के लिए हम जान लेते हैं कि जैसे औजार मिल गए, बस्ती मिल गई, अस्थियाँ मिल गई, ये सब मिली तो वे किस में चला जाएंगे? वे pragaitihasik kal में चले जाएंगे। इसका सबसे पहले खोज किसने किया था? रॉबर्ट ब्रूस फुट। ये जान लेना, ठीक है, इसको ध्यान में रखना। दूसरी बात आती है आद्य इतिहास क्या होता है कि इसमें पुरातात्विक साक्ष्य मिलेंगे, जो उनके अतीत के अवशेष थे वे तो मिलेंगे, लेकिन इसके साथ साथ लिखित साक्ष्य भी मिलेंगे, लिखित साक्ष्य भी मिलेंगे, लेकिन इसको पढ़ा नहीं जा सका है। मतलब साहित्यिक ग्रंथ मिले हैं, कुछ लिखित साक्ष्य मिले हैं, लेकिन उसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है, तो उसे किस में रखेंगे? आद्य इतिहास काल में रखते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए हड़प्पा काल, अभी हम इसके विषय में डिटेल से चर्चा करेंगे। तीसरी आती है ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल मतलब जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले और लिखित साक्ष्य दोनों मिले, और जो लिखित साक्ष्य मिले उसको क्या करें? पढ़ भी लिए हैं, उसे किसमें रखते हैं? ऐतिहासिक काल में। उदाहरण के लिए जैन धर्म, बौद्ध, महाजनपद काल, ये सब किसमें रखे गए हैं? ऐतिहासिक काल में। इसमें साहित्यिक ग्रंथ भी मिले हैं और पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हैं, लिखित साक्ष्य यानी पढ़ भी लिए हैं, तो इसको किसमें रख देंगे? ऐतिहासिक काल में, ठीक है। आइए फिर से इसको रिकॉल कर लेते हैं। तो हमने सबसे पहले इतिहास के विषय में जाना है, itihas ke srot के विषय में जाने, जिसमें तीन आए हैं, प्राक या पूर्व या प्रागैतिहासिक काल, aadyaitihasik kal और ऐतिहासिक काल। इसके विषय में जाने, इन तीनों के विषय में जाने, इन सब के विषय में जाने।
अब आप कहेंगे सर चलिए इतना तो ठीक है, लेकिन ये बताइए कि उनका सन कैसे ज्ञात करते हैं कि वो इतने वर्ष पूर्व हुआ था, इतने वर्ष पूर्व घटित हुआ था। तो इनको जानने के लिए हम एक विधि अपनाते हैं। कौन सा? karben 14। ये karben 14 विधि अपनाते हैं। karben 14 विधि क्या होता है? जो हम लोग हैं, हम लोग हो गए मानव और पेड़ पौधे। मानव और पेड़ पौधे क्या करते हैं, जब तक जीते हैं वे वायुमंडल से रेडियोधर्मी कार्बन 14 क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं, और उनके मृत्यु के पश्चात ये जो karben 14 ग्रहण किए हैं वे त्यागने लगते हैं, और इसी आधार पर बचे हुए karben 14 के आधार पर हम उनके वे कितने समय पूर्व जीवित थे जान पाते हैं। karben 14 के विषय में जान लिए। एक और विधि होती है, आप लोग पढ़े होंगे कि वृक्ष वलय निर्धारण पद्धति। वृक्ष वलय निर्धारण पद्धति, इसमें क्या होता है कि पेड़ जो होते हैं हमारे पेड़ पौधे, वे क्या करते हैं, जितने वर्ष जीवित रहते हैं, जितने वर्ष चलते हैं, उनमें एक घेरा बना रहता, घेरा बनता रहता है। मतलब जैसे मान लीजिए इसमें 3 घेरे हुए तो यानी तीन वर्ष यह जीवित है। ये घेरे जब हम मान लीजिए पेड़ हुआ, यदि हम इसको काट दें तो इसमें कुछ इस तरह के घेरे बने रहते हैं, इस तरह के। तो इनके आधार पर हम ज्ञात कर लेते हैं कि वे ये पेड़ जो हैं कितने वर्ष तक जीवित थे। तो ये इन सब का पता करके हम इतिहास के समय के विषय में जान पाते हैं। अब बात आती है, आप कहेंगे सर BC और AD Kya hota hai. कभी कभी आप सुने होंगे ईसा पूर्व या ईस्वी, तो इसके विषय में जान लेते हैं। जान लीजिए आज जितने भी शब्द बता रहे हैं सब जब तक इतिहास आप पढ़ेंगे, या वो Ancient History हो, मिडाइवल हिस्ट्री हो या मॉडर्न हिस्ट्री हो, तीनों में ये शब्द आ सकते हैं। मतलब बीच बीच में आ जाएंगे तो आप समझ लेना कि ये सब के विषय में यही सब बातें हो रही थी। तो आज का वीडियो ज़रूर देखना, और इसको अगर एक बार समझ नहीं आता तो दोबारा देखना, ज़रूर समझ में आ जाएगा।
तो BC और AD के विषय में, ईसा मसीह के विषय में तो आप लोग जानते होंगे। ईसा मसीह जब उनका जन्म हुआ था, मान लीजिए ये जीवन काल हुई रेखा और यहाँ ईसा का क्या हुआ, जन्म हुआ। इसके पहले के जितने भी वर्ष काउंट किए जाते हैं वे किस में चला जाते हैं, ईसा पूर्व में, उसको ईसा पूर्व में लिखते हैं। और इसके बाद मतलब ईसा का जन्म जब हुआ था उसके बाद जितने वर्ष आए घटित, जितने वर्ष आए उसे किस में बांट दिया गया है, ईसा ईस्वी में बांट गया, सॉरी ईस्वी में, ईस्वी के साथ लिखते हैं। जैसे मान लीजिए महावीर स्वामी जी का जन्म, महावीर स्वामी जी का जन्म 560 ईसा पूर्व में हुआ था। महावीर स्वामी जी का जन्म 560 ईसा पूर्व में हुआ था, यानी कि कब हुआ था उनका जन्म, ईसा मसीह के जन्म के 560 वर्ष पहले ही जन्म हुआ था। किसका, महावीर स्वामी जी का। यदि मान लीजिए किसी व्यक्ति का जन्म, और इसे किस में लिखते हैं, ईसा पूर्व में, इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए किसी व्यक्ति का जन्म 2002 ईस्वी में हुआ, इसको ई लिख के शून्य लिखते हैं, यानी कि 2002 ईस्वी में हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि जब ईसा का जन्म हुआ था, ईसा मसीह का जन्म हुआ था, उसके 2002 साल बाद किसका जन्म हुआ, उस व्यक्ति का जन्म हुआ है, ठीक है। जो इनका वर्ष लिखा गया 2002 ईस्वी, यानी कि ईसा के जन्म जब हुआ था उसके बाद 2002 साल बाद किसका जन्म हुआ, उस व्यक्ति का जन्म हुआ। तो इस तरह हम ईस्वी और ईसा पूर्व के डिफरेंस के विषय में और इस तरह हम ईस्वी और ईसा पूर्व के विषय में आसानी से जान लेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ईसा पूर्व और ईस्वी के विषय में जानकारी हो गई होगी। अब चलिए बात कर लेते हैं ऐतिहासिक स्रोत के विषय में। ऐतिहासिक स्रोत में सबसे पहला क्या है, पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत यानी अभी हमने बताया पुरातात्विक विषय में, पुरातात्विक विषय में वही क्या है, पुरातात्विक। पुरातात्विक यानी कि अतीत के जो हमारे अवशेष थे उन्हीं को पुरातात्विक स्रोत कह लेंगे। जैसे मान लीजिए इसमें उदाहरण में आ जाएंगे, उनके क्या हुए, उनकी इमारत हुए, उनके द्वारा प्रयोग की गई वस्तुएं हुए, जैसे मान लीजिए उनके बर्तन हुए, उनके सिक्के मुहर ये सब हुए, तो वे सब किस में चले गए जाएंगे, पुरातात्विक स्रोत के विषय में। अब दूसरे आते हैं साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत में हम जैसे लिखित साक्ष्य कोई मिल गया वो किस में रखे जाएंगे, साहित्यिक स्रोत के विषय में, साहित्यिक स्रोत में रखे जाएंगे। तीसरा आता है सिक्के व मुहर। सिक्के जो हड़प्पा काल, अभी हम इसके विषय में अच्छे से जानेंगे। जो हड़प्पा काल है उसमें सिक्के पाए गए हैं जो कि वर्गाकार और गोलाकार थे, वर्गाकार और गोलाकार थे और उन पर एक स्वास्तिक का चिन्ह इस तरह से बना हुआ था, ठीक है। तो इसलिए इससे हम लोग उनके धर्म के विषय में जान पाए हैं। और मूर्तियों, मूर्तिकला, इसके अतिरिक्त जो मूर्तियां बनी हैं उनकी मूर्तिकला के विषय में जानकारी मिलती है। कला एवं वास्तुकला इतिहास के स्रोत अगला आता है। और pandulipiyan एवं लेख, इसके अंतर्गत भारतीय एवं विदेशी यात्रियों के लिखित दस्तावेज को सम्मिलित किए जाते हैं। से जो मौर्य काल के शासक थे चंद्रगुप्त मौर्य, उनके समय में एक मेगस्थनीज नाम करके यूनान का राजदूत आया था और वो इंडिका की रचना की थी। इससे हमें मौर्य काल के विषय में विश्वसनीय एवं रोचक जानकारी प्राप्त होती है। तो आज हमने इन सब के विषय में अच्छे से जानकारी प्राप्त की है। अगला वीडियो हमारा पाषाण काल में रहेगा, पाषाण काल के विषय में रहेगा। तो हम चलिए फिर से रिकॉल कर लेते हैं एक बार। इतिहास मानव की हमने इतिहास के विषय में जाना, जिसकी परिभाषा हमने जानी, और prachin itihas का स्वरूप के विषय में इतिहास को तीन भागों में बांटे। पहला प्राग itihasik kal या पूर्व itihasik kal या pragaitihasik kal, और दूसरा aadyaitihasik kal, और तीसरा ऐतिहासिक काल। और हमने karben 14 और BC एवं AD के विषय में जाना, जिसे ईसा पूर्व और ईस्वी कहते हैं, और हमने ऐतिहासिक स्रोत के विषय में जानकारी प्राप्त की। तो उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।